प्रबंद किया हुआ है कि अगर कोरोना से संबंदित मदर है उनके जो बच्चे होते हैं उनके भी पूरा इंतजाम किया गया है इस टाइम तो पूरी दिली से लगबग सब जगे से यहीं पर भेज जा रहे हैं केसेज रैफर किये जा रहे हैं डिलिवरी के लिए दिली के बाहर से भी बहुत सारे केसेज आ रहे हैं पिछली वेव के मुकाबले में यह वेव बहुत-बहुत माइल्ड है यह उपर वाले का करोन के यहां पर भरती हैं मैं इनसे पूछ रहा था इन 136 में से कितने पेशेंट्स हैं जो करोना का बिमारी लेके आए थे जैसे कई पेशेंट्स हैं जो कैंसर के लिए कोई आया इलाज कराने तो उसका जब टेस्ट किया तो उसमें करोना निकलाया किसी की हड़ी तूट यह कहके आये थे जी मिरको करोना है मुझे करोना का इलाज कराना है 136 में से केवल 6 पेशेंट्स हैं जो करोना के इलाज के लिए आये थे बाकि 136 में से 130 पेशेंट्स हैं जिन में इंसिडेंटली करोना निकला वो किसी और बिमारी के लिए आये थे लेकिन इंसिडेंटली क तरह तरह की तकलीफे हो रहे थी और उसकी वजह से लोग आ रहे थे ऐसे लोगों की संख्या इस बार बहुत जादा कम है तो पूरे दिल्ली में आज जो दो धाई हजार के करीब लोग अस्पतालों में एडमिट भी है टोटल सारा मिलाके उनमें मैं समझता हूं कि ऐसे लोग इंख्या में केसेज बढ़ते भी हैं लेकिन केसेज का नंबर बढ़ रहा है केसेज जादा आ रहे हैं लेकिन अस्पतालों के अंदर लोग मरीज कम भरती हो रहे हैं अस्पतालों के तौर पे हम पूरी तरह से तयार हैं लेकिन कुद्रत की कृपा है कि हम अभी इस वक्त ल बेहाद से भी अगर देखें तो उनका कहना है कि वो सकता है कि आने वाले समय में इसकी जरूरत पड़े कि हम पूरी तरह से तयार हैं जरूरत पड़ेगी तो हमारी तैयारी 37000 बेड्स तक तयार वो करने की है हमने अभी तक 37000 सारी अपनी कैपैसिटी इस्तेमाल नहीं की है ल इंद्य से आपने कहा कि 136 में वो हैं जो को मॉर्बिट होने के बाद उनको इंफेक्शन यहां मिला तो ऐसे में मौत भी उन्हीं लोगों की जादा हुई है तो उसके लिए स्पेशली कुछ आप लोगों ने इंतिजाम के है कि क्या जी और भी निकाला है आप नहीं मैंने क्यादान लेकर CH aerial जे इनंसिदेंट्स अगराने उनको करोण भी लिए लृए चै高ए लेकिन बहुत्च सब्सक्राइब हैं लेकिन अपन है लोगों को न्ये सब्सक्राय कर बढ़ा है को जब आप ने नु अदेश पावंदिया लगाैं है क्योंकि मामस्त बढ़ रहा है तो परवावनिया लगनी ही थी लेकिन बहुत से लोग हैं जो सोच रहे हैं कि वो बेरोजगार हो जाएंगे हैं पलायन जैसी इस्टिपी के लिए मैं उन सब को यह कहना चाहता हूँ कि यह जो रिस्टिक्शन्स हैं यह रिस्टिक्शन्स बहुत-बहुत-बहुत मजबूरी में लगाने पड़ रहे हैं मैं समझता हूँ इस वक्त हमारे लिए दोनों को बैलन्स करना बहुत डेलिकेट है एक तरफ रोगों के रोजगार पे बनी हुई है, अगर आप restrictions लगा दें तो लोगों के रोजगार पर आ जाती है, और दूसरी तरफ अगर restrictions ना लगाएं तो आपकी सेहोत और आपकी जिन्दगी खत्रे में पड़ जाती है, मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि restrictions को जितना जल्दी हो सकेगा, आम उठा दें कोई भी कुछ कह नहीं सकता, मैं तो ये कहूंगा कि कोई भी कुछ कह नहीं सकता, लेकिन पिछले तीन दिन से मामले जो हैं दिल्ली के अंदर ये लगबग 20,000 के करीब, मेरे ख्याल से पहले दिन 22,000 आये थे, तीन दिन पहले, कल शायद 19,000 आये थे, आज जो शाम की रिप हजार के करीब मामले और 24% 25% के आसपास positivity rate पिछले दो तिन दिन से चल रहा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आगे बढ़ेंगे नहीं बढ़ भी सकते हैं इसका मतलब यह भी नहीं देखते हैं लेकिन हम सारी के लिए तयार हैं लोगों का यह डर है कि कहीं अब आप आप आई से हकते या आजए लॉक्डाउन नहीं लगा रहे हैं चिंता मतलब यह भी बात सामने आ रही है कि दिल्ली में पर रस्रिक्शन्स हैं लेकिन हासपास की जो यूनित है क्या यह मैं केंदर सरकार से अपील करू करेगा और उन्होंने आशवासन दिया कि वह पूरे एंसियार के अंदर इनीज रक्षिस्ट रेस्रिक्शन्स को करवाएंगे